नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu Classes 1st Rank को और करें अपने CGVYAPAM CGPSC का सपना साकार। Download the app now.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। तो हम छत्तीसगढ़ की सीरीज़ में आगे बढ़ते हैं। तो छत्तीसगढ़ में जिला गठन का घटनाक्रम आज हम देखेंगे कि किस प्रकार से हमारे राज्य छत्तीसगढ़ में जिलाओं का क्रम बढ़ता गया था। अभी वर्तमान में हमारे यहाँ कुल 33 ज़िले हैं। इनका क्रम शुरू से ही इतना ही नहीं था, ये समय समय पर बढ़ते आया है। तो इस क्रम को ही देखना है हमें। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले 1861 में दो जिलाओं का गठन हुआ था, एक रायपुर और बिलासपुर। ये पिछले क्लास में भी हमने डिस्कस किया था, जो कि ब्रिटिश प्रांत से थे, रायपुर और बिलासपुर। इसके साथ में एक संबलपुर भी जिला बना था, जो उस समय छत्तीसगढ़ में आता था, लेकिन अभी वो उड़ीसा क्षेत्र में आता है। तो हमारे क्षेत्र में आने वाले ज़िले कौन कौन से थे? रायपुर और बिलासपुर। तो ये दोनों को आपको याद रखना है। कब? 1861 में। कहाँ से बना? तो ब्रिटिश प्रांत से बना था। फिर आगे देखेंगे कि 1906 में, 1906 में एक ज़िले का गठन हुआ दुर्ग। दुर्ग ज़िले का गठन हुआ 1906 में, और ये किससे मिलकर बना? तो रायपुर और बिलासपुर से मिलकर बना था। 1948 में फिर तीन ज़िले का गठन हुआ। ये तीन ज़िले रियासतें थी। ये मुख्य पॉइंट है, ये आप याद रखिएगा कि जो 1948 में तीन ज़िले का निर्माण हुआ था वो रियासतें थीं। रियासतें कौन कौन सी? रायगढ़ रियासत, सरगुजा रियासत और बस्तर रियासत। इन तीनों रियासतों को जिलों का, जिले का दर्जा दे दिया गया था 1948 में। फिर आगे बढ़ते हैं 1973 में फिर से एक नवीनतम जिले का गठन हुआ था, जो था राजनांदगांव, और ये राजनांदगांव बना था दुर्ग से। 1973 में एक राजनांदगांव। क्या क्या बताया? 1861 में दो रायपुर बिलासपुर, फिर 1906 में दुर्ग, 1948 में रायगढ़ अंबिकापुर जगदलपुर, फिर 1973 में एक राजनांदगांव। इन इसके बाद उन्नीस में पहली बार नौ जिलों का एक साथ गठन होता है। उन्नीस में पहली बार नौ जिलों का एक साथ गठन किया जाता है। ये जिले कौन कौन से थे? कोरिया, जशपुर, कोरबा, जांजगीर चांपा, कांकेर, दंतेवाड़ा, कबीरधाम, महासमुंद और धमतरी।
ये अब ज़िले कौन कौन से क्षेत्र से मिलकर बने थे? तो सरगुजा क्षेत्र से कोरिया को बनाया गया था, रायगढ़ क्षेत्र से जसपुर को, बिलासपुर से दो जिलों का निर्माण हुआ था, एक कोरबा और जांजगीर चांपा। बस्तर से फिर दो बने थे, कांकेर और दंतेवाड़ा। कबीरधाम जो था, कवर्धा, वो बना था बिलासपुर और राजनांदगांव क्षेत्र को मिलाकर। महासमुंद और धमतरी ये फिर दो से बने थे। तो दो दो कौन कौन से जिलों से काट कर बने थे? तो बिलासपुर से दो बने थे, कोरबा चांपा, बस्तर से दो बने थे, कांकेर दंतेवाड़ा और रायपुर से दो बने थे, धमतरी और महासमुंद। तो ये आप याद रखिएगा। अगर आपने हमारा अभी तक मैप वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं, Yogendra Sahu Classes ऐप को। उसमें जाकर आप तैंतीस ज़िलों के गठन के क्रम को मैप के थ्रू वहाँ पर पढ़ सकते हैं। फिर इसके आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं कि 2007 में फिर से दो ज़िलों का गठन होता है। 2007 में दो ज़िले, तो इस, इसे ऐसे याद रख लेना, सात सात दो ज़िले, सात सात दो ज़िले, ये थे नारायणपुर और बीजापुर। अभी नारायणपुर और बीजापुर को अगर आपका छत्तीसगढ़ का, आपको अगर छत्तीसगढ़ का मैप याद होगा तो ये नारायणपुर और बीजापुर साथ में ही है, एक के, एक दूसरे के साथ लगे हुए ज़िले हैं, तो वहाँ से आपको आसानी से याद हो जाएगा। फिर दोबारा से 2012 में नौ ज़िलों का गठन एक साथ किया जाता है। पहली बार उन्नीस सौ अंठानवे में नौ ज़िले का गठन किया गया था और अब 2012 में नौ ज़िलों का गठन किया। अब ये नौ ज़िले कौन कौन से हैं? तो सूरजपुर, बलरामपुर, मुंगेली, बेमेतरा, बालोद, बलौदाबाजार, भाटापारा, गरियाबंद, कोंडागांव, सुकमा। कौन कौन से? सूरजपुर, बलरामपुर, मुंगेली, बेमेतरा, बालोद, बलौदाबाजार, गरियाबंद, कोंडागांव और सुकमा। अब ये कौन कौन से क्षेत्र से बने थे? तो जैसे पिछले बार मातृ जिला जो थे उसी प्रकार इनके भी मातृ जिला हैं। जैसे सूरजपुर से दो, पिछले बार एक बना था कोरिया, इस बार दो बना है सूरजपुर और बलरामपुर। सरगुजा से, सरगुजा से दो जिले। फिर बिलासपुर से फिर एक जिला बना मुंगेली। दुर्ग से दो जिले बने थे बेमेतरा और बालोद। रायपुर से दो बने थे बलौदाबाजार और गरियाबंद। बस्तर से एक कोंडागांव और दंतेवाड़ा से एक सुकमा। बस्तर से एक कोंडागांव और दंतेवाड़ा से एक सुकमा। ये आप ध्यान में रखिएगा, 2012 में भी नौ जिले बने थे। फिर उसके बाद 2020 में एक ज़िले का गठन हुआ था, गौरेला पेंड्रा मरवाही, जो कि बिलासपुर क्षेत्र से बना था। ये 10 फरवरी 2020 को बना था। इसका डेटा आप याद रख सकते हैं क्योंकि ये हाल फिलहाल की है तो अभी भी पूछा जा सकता है। फिर उसी प्रकार 2021-22 में पाँच नए जिलों की घोषणा हुई थी जो अब अस्तित्व में आ चुके हैं। तो ये थे मोहला मानपुर, अम्बागढ़ चौकी और खैरागढ़ छुईखदान, जो कि राजनांदगांव क्षेत्र से काट कर बनाए गए थे। उसी प्रकार सारंगढ़ बिलाईगढ़ जो था रायगढ़ और बलौदा बाजार से बनाया गया था।
मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर ये कोरिया से बनाया गया है और शक्ति जो है वो जांजगीर चांपा से काटकर बनाए गए ज़िले हैं। तो इनका क्रम आपको याद रखना है और इनकी घोषणा की तिथि क्रम, अधिसूचना कब जारी हुई, ये सब की एक प्रॉपर वीडियो योगेंद्र सर ने बनाया हुआ है, जिसे आप हमारे ऐप पर जाकर, Yogendra Sahu Classes ऐप पर जाकर आप देख सकते हैं। अगर आप तक, आपने अभी तक उसे इंस्टॉल नहीं किया किया है तो कृपया ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। ये था हमारे छत्तीसगढ़ में कुल तैंतीस ज़िलों का क्रम। तो आप इसे एक बार और देखिएगा और याद कर लीजिएगा। मैं एक बार और समराइज़ कर देता हूँ। अट्ठारह सौ इकसठ में दो ज़िले, रायपुर, बिलासपुर, जो ब्रिटिश प्रांत से थे। फिर 2006 1906 में दुर्ग को बनाया गया था, जो रायपुर और बिलासपुर से मिलकर बना था। फिर रायगढ़, सरगुजा और बस्तर, ये तीनों रियासतें थी, ऐसी रियासतें जिन्हें जिला बनाया गया था। कब? 1948 में, दो हज़ार, उन्नीस सौ अड़तालीस में तीन ज़िले। फिर 1973 में राजनांदगांव का जिला बनाया गया, जो कि दुर्ग से बना था, राजनांदगांव उन्नीस सौ तिहत्तर में। फिर इसी क्रम में आगे उन्नीस सौ अंठानवे में नौ जिलों का निर्माण किया गया था। नौ जिलों का निर्माण सरगुजा से कोरिया को बनाया गया था, रायगढ़ से जशपुर को बनाया गया था, बिलासपुर से कोरबा और जांजगीर चांपा क्षेत्र को बनाया गया था, बस्तर से दो कांकेर और दंतेवाड़ा, रायपुर से दो महासमुंद और धमतरी, उसी प्रकार बिलासपुर और राजनांदगांव को मिलाकर कबीरधाम को बनाया गया था। इसी क्रम में आगे 2007 में दो ज़िले बने थे, साथ साथ दो ज़िले बने थे, नारायणपुर और बीजापुर। नारायणपुर बस्तर से था और बीजापुर दंतेवाड़ा से था। क्यों? क्योंकि दंतेवाड़ा बस्तर से उन्नीस सौ अंठानवे में अलग होकर एक जिला बन चुका था और इस दंतेवाड़ा से फिर बीजापुर को बनाया गया था। तो आप ध्यान में रखिएगा, बीजापुर दंतेवाड़ा से अलग हुआ है, ना कि बस्तर से। फिर इसी क्रम में 2012 में पुनः नौ जिलों का निर्माण होते हैं और ये क्षेत्र कहाँ कहाँ, ये ज़िले कौन कौन से क्षेत्र से बने थे? तो सरगुजा क्षेत्र से दो बने थे, सूरजपुर और बलरामपुर। बिलासपुर से फिर एक मुंगेली बना था, दुर्ग से दो, बेमेतरा और बालोद, रायपुर से दो, बलौदाबाजार और गरियाबंद, बस्तर से फिर एक कोंडागांव और दंतेवाड़ा से सुकमा। फिर इसी क्रम में 2020 में गौरेला पेंड्रा मरवाही को जिला बनाया गया बिलासपुर से, ये 10 फरवरी 2020 आप याद रखिएगा। और जो 2021-22 है उसमें पाँच जिलों का घोषणा हुआ था जो अब अस्तित्व में आ चुके हुए हैं, एम एम ए, मोला मानपुर, अम्बागढ़ चौकी और खैरागढ़ छुईखदान गंडई, ये राजनांदगांव से बना था। सारंगढ़, बिलाईगढ़, रायगढ़ और बलौदाबाजार से मिलकर बनाया गया था। और जो शक्ति है वो जांजगीर चांपा से बनाया गया है। कहाँ से शक्ति बनाया गया है आपके? जांजगीर चांपा से। तो ये सभी जिलों का क्रम आप याद रखिएगा। आज की क्लास में इतना ही, धन्यवाद।